हलो फ्रेंड्स फ्रेंड्स आई डिसक्स कर लेते हैं आज है 20 दिसंबर तो देखते हैं कौन सी डिसक्स करनी है देखें कल यूएस के प्रेसिडेंट डोनल्ड ट्रम्प ने नेशनल सेकुरिटी स्ट्रेजी अराउंस कि तो उसमें इन्होंने इंडिया को अपना एलाई बारा यून इंडिया को एक तरीके से इसको इन्होंने बैक अप किया है इंडिया को सपर्ट किया है और चाईना और अरश्या को अपना यह थेयर्ट Dopoाहि months invece इन्डिया cooperation with Japan Australia India इसके लावा we will expand our defense and security cooperation with India ठीक है तो इंडिया के साथ अपने relation और बहतर बढ़ाने के लिए इसके लावा security cooperation वगएरा defense cooperation बढ़ाने की बात कर रहे है और चाइना और इनको यह कर रहे है कि एक तरीके से यह खत्रा है हमारे लिए और इनुदे का है कि many countries in the Indo-Pacific were looking to US for leadership even as Chinese dominance risk diminishing the sovereignty of many state and the region ठीक है तो कहारे कि बहुत सारे countries जो है वो US की तरफ देखते है क्योंकि चाइन लोगों के लिए खत्रा बना हुआ है ठीक है यह कहारे कि China and Russia are determined to make economies less free and less fair to grow their military and control information and data to replace the societies expand their influence यह करे है कि Russia और जो चाइना है यह क्या करने कि अपनी मिलीटरी का expand करने और यह चाहते है कि जो economy हो फो less free हो और less fair हो तो यह सारी बात है इनकी है नहीं इनकी स्टेर्जी जो है सेकर्टी स्टेर्जी इसमें ये बातें कहीं गए और यह देखे कल अपोजिशन डिबाइड करना था पी एम के अपोलॉजी के लिए लेकिन मिटिंग जब हुई लीडर आफ हाउसे मतलब लीडर आफ अपोजिशन के साथ और लीडर आफ हाउस की तो उन्हों ने इसमें बरा कर दिया ठीक है और इस पेज पर तो यह देखे हाला की एड है लेकिन आप इसको थोड़ा सा देख लगते हैं यह है पर्धार मंतरी की एक स्कीम है ठीक है तो पर बेटर जाब सेकूर्टी वरकर सैंपिनेस हायर प्रोड़क्टिविटी ठीक है तो यह आप याद रख सकते हैं प्रधार मंतरी रोजगार पुरस्थार योज्रा इसके सलियेट फीचर भी यहां पर दिये हुए है राइट गवर्मेंट पे 8.33% EPS कांटिमिशन फॉर्णी इसको आप देख सकते हैं और अगली दियूज दिखी एक नई स्कीम थी वहां करबाटका की एक स्कीम थी सकला करके सकला स्कीम थी और यह करप्शन को रोकने के लिए थी और डिलिवरी आफ जो सर्विसेज होते हैं उनको एफेक्टिव बनाने के लिए थी तो इसका अब यह पार्ट टू इन्होंने लाज किया है ठीक है तो इसमें जो कुछ रूल थे उसमें इसको कहा रहे है कि अब इसमें बोर टिस प्रवाइट की गई है ताकि जो उसमें कुछ कभिया थी या कुछ प्रावलम्स आ रह एक कमिशन के कमिशन को इसको को इसको करने के लिए तो आप याद को रूखने के लिए और लेवरी सर्विसेज आफ डिलेवरी के लिए और यह दिखिए एक निवाद सुप्रीम कोड ने कहा है कि जजेज का यह काम नहीं है कि वह बूवी की इनालिसिस करें ठीक है तो एक से पहले भी एक जजमेट आया था उसमें सुप्रीम कोड ने कहा था और तो यह बतना भी नोटे पूर आलसर राइटिंग में भी और इसके अलावा आपके एसे में भी ठीक है तो इस पेच पे कोई इपोर्टेट नियूस नहीं है यह देखी एक नियूस थी यह यूपी ने क्या किया है पहले इनके वहाँ एक श्रवड यात्रा करके एक स्कीम होती थी जिसमें यह प्रॉइट करते थे कि कोई भी पिलिगरी में जो है वो भरवड पे जा सकता है फ्री आफ कास्ट ठीक है तो इसको इनों ने स्क्रेप कर दिया यह इसकिम 2015 में स्वाजवादी पार्टी ने राज की थी तो इसको फिलाल इनों ने खतब कर लिया तो इसमें एल्डरली जो सीटिसर होते बेसिकली उड के लिए थी वो फ्री आफ कास्ट वरवड में जा सकते थे और देखिए फूड रेगुलेटर जो है फूड रेगुलेटर कौन है फूड रेगुलेटर हमारा है FSAI यानि कि फूड सेफटी एड स्टेंडर्ड अथार्टी अफ इंडिया तो उसमें उन्होंन कुछ उनकी कविया पाई है उसमें इन्होंने ये कहा है कि इन्होंने बहुत सारे लोगों को बिना complete documents के इन्होंने license issue कर दिये ठीक है इन्होंने कहा है CIG ने कहा है कि FSAI for issuing license to business operator without complete documents ठीक है इसके लावा इन्होंने ये भी कहा है कि देखिए 72 जो laboratories थी उसमें से कहा है कि सिर्फ 65 है जो जिन्होंने इनको sample said किया था और ये कहा है कि not process the National Act Radiation Board for testing and calibration laboratories थीक है तो उसमें देखिए कुछ loopholes जो floss थे उनको उजागर किया है इसके लावां CIG ने भी कहा है CIG noted that there were systemic inefficiencies delays and deficiencies in the framing of various regulations and standards amendments to regulation in violation to the act and specific direction of the supreme court Supreme Court के direction का भी देखिए इन्होंने कहे है कि इनोने violation किया है और बहुत सारी और और भी कभी यह इनों ने कहरें कि deficiencies है आपके framing of various regulation में standard में कभी है ठीक है तो इन सारे चीज़ों को इनों ने उजागर किया है तो CAG देखिए हर चीज की यह क्या करती है अच्छा आप हमें लिखें कि CAG के बारे में लिखें कि इसका constitutional provision क्या है अच्छा आप सारे institution को इनों ने especially higher educational institution जो होते है उनको इनों ने कहा है कि आप comply किजिए जो rule है disabled के लिए ठीक है higher educational institution both government ones and those which takes government edit बतलब जो गवर्मेंट तो है इसके लावद जो गवर्मेंट से एड़ लेते हैं उन लों का है कि आप ensure किजिए कि level playing field provide कि जाए disabled के लिए ताकि discrimination face ना कर सके तो right of the person and disability जो act है वो provide करता है 5% reservation in local seats में ठीक है तो वो कह रहा है कि यह जो चीजे है यह जो लाज है इस पर आप comply कि जिए कि मतलब यह जो city है वो भरी जा सके ठीक है कि अब तक देखिए इस का violation होता रहा है अब तक इस पर आप लोग कंप्लाई नहीं करते रहे अब आप लोग को कंप्लाई करना होगा राइट तो यही कि इन्होंने कहा है अगली देखिए यू जो आधार की जो अथार्टी है यू आई डी आई उन्होंने जो डॉप्स है कुछ कुछ रूल्स जो है उनको कुछ टाइट किया उन्होंने यह कहा है कि बिना citizen के permission के बिना उनके एसेंट के आप आधार लिंकिक का का नहीं कर सकते है इन्होंने यह कहा है देखिए NPCI will disable the override feature that UADI said is being misused by many banks while sitting other card to account ठीक है तो बिना consent के बिना permission के ही यह लोग sitting का का करते हैं तो वो कह रहे है कि यह अब नहीं होगा यह आप आपको बिना permission के ऐसा आप linking नहीं कर सकते ठीक है तो permission आप लोग जब तक नहीं देंगे तब तक आपका card वो link नहीं करेंगे तो अब यह news वैसे पुरानी है लेकिन यह चुकि पार्लेमेट का session चलना है तो उसमें यह बाते कहीं गई है तो opposition यह बंदा उठाया है और इन्होंने यह कहा है कि आप GST को GST में इसको पेट्रोल को कब शाविल कर रहे है तो इन्होंने कहा है कि सेंटर चाहता है GST में इस कि अब पार्लेमेंट को इस आप पार्लेमेंट ने पास कर दिया है तो इस बिल के पास हो जाने के बाद अब इनको डिग्री बिल सकेगी तो दबिल तो आप डॉक्टरल डिग्री भी आई-ई-ई-ब से आप पा सकते हैं देखिए 2016 से 2017 के बिस में 230 परसेंट सिसफायर का वाइलेशन हुआ है तो 2017 में यह कह रहा है कि 771 टाइब्स इस बार रहा जब कि इससे पहले यह 228 बार था तो मतलब काफी इस पार है इसमें हाइक दिखने को मिला है और यह दिकी सेंटर में कहा है कि हम e-cigarette पे एक कमिट्टी बना के यह करें कि इसको इसको एफेक्ट को एक्जामिन कर रहे है इसको एक कमिट्टी बनाए गई है तो उसका कमिट्टी के इसाफ से फिर उसमें एक्जन लिया जाएगा ठीक उसके बाद यह करें किस पर बात की जाएगी और यह कि पाकिस्तारियों को इस बार वीजा जो दिया गया उसमें 18,000 की कभी की गई है और पाकिस्तारियों ने जब 6,000 वीजा इस बार बढ़ाए है तो पिछली बार यह देखिए 2016 में यह था 52,000 सब्थी था और इस बार 34,000 और लोग सबारे देखिए कुछ ओल्ड लास्ट थे उनको रिपील किया है तो लोग सबाब पास्ट टू बिल्स तुजडे रिपिली टू फॉर्टी फाइव ऑप्सुलूट एड आर्के क्लास इंक्लूडिंग 11-11 प्रिवेट्स राफ सिनिस्यस मिटिक तो यह तो अच्छ कहा है कि यूएस की जो पार्टनर्शिप है एसिया पैसिफिक में वह हमारे लिए बहुत ही वाइटल है राइट तो यह वैसे और यह सारी ड्यूज जो है हाई यह देख सकते हैं आप इस बार डोटा का जो यूज हुआ है वह बहुत ज़्यादा उसके नंबर रहे है हलाकि ओवराल देखा जाए तो सबसे ज़्यादा अभी तक बिहार में इसका यूज हुआ है 2.48 परसेंट जो पिछल्या एलक्शन ह हुआ था 2015 में उसमें हुआ था और लेकि इस बार जो गुजरात में है वह 1.18 है शायद ठीक है तो यह देख सकते हैं शेयर 1.8 है 1.8 परसेंट एमांग दे स्टेट्स एड यूज टेटीज वेर असेम्बली एलक्शन हैं सिस 2015 बिहार is on the top ठीक है न तो इसको आप थोड़ा है और चाइना ने देखिए यूएस की स्टेट्जी को एक तरीके से स्लैब किया है ऐसे कोल्ड वार मेंटलिटी तो यह और ट्रॉप मेक्स कर्टा डिक्टरी देखिए ट्रॉप ने फिर अमरिका फर्स्ट वाले जो उनकी जो रही थी है उसको उनकी बात किये तो इनका दे रहा है कि देखे यह बने रहना चाहते है सुर्कियों में हमेशने कुछ ऐसे ही बाते करते हैं देखिए यूएस ने जो अभी साइबर अटेक हुआ था वन्ना कराई के नाप से आप लोगो पता होगा जिसमें 150 कंट्री मतलब पे असर पड़ा था इसका और यह देखिए थ अच्छी पैसे की दिवार्ड भी की थी और पैसे भी वह मांग रहे थे बिटकॉइल में ठीक है ना तो उसी यूएस कर रहा है कि यह नार्थ कोरिया का काम था नार्थ कोरिया नहीं यह किया था और चाइना है रिस्पॉंडेट टू इंडियन बोस तो कि चाइना ने चाइ इंडिया ने बालदीव के साथ एक कोपरेशन वह डिल साइड किये और वहां पर यह उड के पोर्ट वागरे डेवलप करने की बात किये तो इंडिया एक तरीके से यह रियक्शन है इंडिया के लिए तो क्योंकि यह बहुत थी इंको जो बनाय गया है उसमें इनको यह लग रहा है कि इनको कोउंटर करने के लिए..? है something इसके witness लेक्शन यह और है। कर टै का को रिटैकर जय कु इसके लिए 30 का मिंबर का गंग्र ज्यांग फोर्किंगu तो ये जो है मिल्कला देश और व्या camping दोरों ने बिलके बनाया है कारो ऑफसी को एडशूर करने के लिए कि का इसली तो ये क्रोजुआ है कि अलकाइदा में ही ये प्रेक्ष्ण ह्ट तो जो फ्रेक्ष्ण है तो जो कह रहे हैं कि देखिए जो एडलीब एक फ्रैक्शर हो गया तो यह थे कह रहे हैं कि अब इनको जो बशार रलासाद हैं उनको थोड़ी सी आसा क्योंकि यह प्रोविश है जहां पर इनकी अथार्टी अभी वहां पर मतलब इनो वहां पर कभजा नहीं कर पाए तो इस उनको आसानी हो जाएगी वहाँ पर कमजा करने में CIG ने देखिए कुछ और फ्लाज को उजागर किया है और ये हैं accounting से related इसमें उने कहा है कि कुछ फ्लाज की वज़ा से जो actual जो fiscal deficit और revenue deficit होना चाहिए वो हमें नहीं मिल पा रहा है ठीक है तो ये कुछ चीजे हैं जिनको कह रहे हैं कि underestimate किया गया है और इसकी वैस से इसमें जो fiscal deficit और revenue deficit है वो इस साल का वो मतलब accurate नहीं है ऐसा इनका कहना है ठीक है ना तो audit flows financial year year 2016 fiscal deficit possibly understated तो कुछ इसमें भी कभी पाई है उन्हों ने और उसको यहां पर mention किया है ओ कंपनीज एक्ट देखिए अवेड़ मेंट्स टू कंपनीज एक्ट पास्ट इस compliance ठाई तो कंपनीज एक्ट का अविड्मेट को कंपनीज जो एक्ट था 2013 का उसमें कहा रहे है कि 40 अविड्मेट करीव किये गए ठीक है और तो इसका मकसद यह है कि compliance को और कैसे बढ़ाया जाए तो राजे सम्हाने पास कर दिया है इस विल को और इसको पहले जुलाई वाला सेशन हुआ था उसमें लोग सम्हाने इसको पास कर दिया था ठीक है तो इसको और बढ़ावा देने की बात कर रहें तो इन चीजों में कहा है कि बहुत ज्यादा पोटेंशियल है तो इसको और बढ़ावा देने की बात कर रहें ठीक है